हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और पढ़ाई भी कर रहे होंगे। तो दोस्तों आज हम लोग देखने वाले हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके हर एक एग्जाम के लिए। या तो आप करते हैं किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी या फिर करते हैं वनडे एग्जाम की तैयारी। हर एक एग्जाम में पूछा जाता है नोबेल प्राइज़ या नोबेल पुरस्कार से क्वेश्चन। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा इमेजेस के साथ, और ट्रिक भी इसमें मैं बता दूंगा कि आप भूलें ना, ये वीडियो देखिएगा बस अंत तक और पसंद आएगा आपको ये वीडियो। तो this is me Kumar Pankaj और स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल cracknow पर। आपका हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना मत भूलिए अगर आपको पसंद आता है तो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये सेशन और देख लेते हैं पहले नोबेल प्राइज़ के बारे में छोटी-छोटी बातें। तो हर साल दिया जाता है नोबेल पुरस्कार किसको? उन उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए जो की जाती हैं कि किसी भी व्यक्ति के द्वारा उत्कृष्ट, उत्कृष्ट जो उपलब्धि प्राप्त की जाती हैं तो उन हस्तियों को सम्मानित करने के लिए पुरस्कार दिया जाता है। ये बात ध्यान रखिएगा। किसके लिए? उत्कृष्ट उपलब्धियों को पहचान कर वो जो भी हस्तियां होती हैं उनको सम्मानित किया जाता है इस अवार्ड के द्वारा। ठीक है, चलिए अगली बात देख लेते हैं। स्वीडिश रसायन, रसायनज्ञ थे ये, यानी केमिस्ट थे और इंजीनियर थे और उद्योगपति भी थे अल्फ्रेड नोबेल। आपने इनका नाम सुना होगा। अल्फ्रेड नोबेल का डायनामाइट का आविष्कार करने के लिए जाने जाते हैं, जो कि काफ़ी खतरनाक चीज़ साबित हुई और इससे काफ़ी दुखी हुए और इन्होंने अपनी कमाई का का, काफ़ी ज़्यादा नब्बे परसेंट के आसपास हिस्सा रख दिया था स्वीडिश बैंक में, और उससे बोला था कि इसकी जो भी रिटर्न आएंगे, जो भी इससे पूंजी प्राप्त होगी उससे आप इन छह क्षेत्रों में पुरस्कार दीजिएगा ताकि लोग इसमें प्रोत्साहित हों आगे। तो ये आ, उनके अल्फ्रेड नोबेल के याद में ये दिया जाता है, उनके द्वारा ये शुरू किया गया, उनके द्वारा स्थापित किया गया, ये आपको याद रखना है। और इन्होंने उस समय 35 मिलियन के आसपास इन्होंने ये स्वीडिश करेंसी में रखा था वो पैसा, जो कि अब बढ़ के हो गया बहुत ज़्यादा। तो उसका जो रिटर्न आता है, ब्याज आता है, उससे ये मिलता है। इसीलिए यहाँ पे एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा कि इसका जो अमाउंट होता है वो चेंज है, होता रहता है समय के साथ कि कितने पैसे मिलेंगे ये फिक्स नहीं होता, ये उस रिटर्न पे डिपेंड करता है कि कितना रिटर्न मिलेगा, तो ये चेंज होता रहता है अमाउंट प्राइस का। ठीक है, तीन चीज़ें मिलती हैं इसमें। इसमें एक प्रशस्ति पत्र मिलता है, एक डिप्लोमा मिलता है और उसके साथ एक मिलता है आपका जिस वो चेक या वो एक अकाउंट, एक डिटेल टाइप होती है, एक पेपर होता है जिससे ये कंफर्म होता है कि हाँ आप इससे पैसा ले सकते हैं। और एक चीज़ और जान लीजिए, इसको कौन देता है? स्वीडन के राजा इसको प्रदान करते हैं।
इस अवार्ड को, ठीक है। और किन छह क्षेत्रों में दिया जाता है तो वो आप देख लीजिए, फिजियोलॉजी या मेडिसिन यानी चिकित्सा क्षेत्र में, फिजिक्स यानी भौतिकी के क्षेत्र में, केमिस्ट्री यानी रसायन के क्षेत्र में, साहित्य यानी लिटरेचर के क्षेत्र में, शांति यानी पीस के क्षेत्र में, और आर्थिक विज्ञान, तो इसको आप पढ़ सकते हैं अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। तो इन छह क्षेत्रों में दिया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, छह क्षेत्रों के लिए दिया जाता है ये नोबेल प्राइज वर्तमान समय में, और ये अलग-अलग समय में शुरू हुए थे, ये भी आपको याद रखना है, सबका समय अलग-अलग है। अब ये देख लेते हैं कि इनको कौन-कौन प्रदान करता है, अलग-अलग अनुशंसाएं की जाती हैं इस प्राइज़ की। तो नोबेल फाउंडेशन द्वारा इन पुरस्कारों की स्थापना की जाती है। इसमें royal Swedish academy of sciences का नाम आपने सुना होगा, तो इसमें एक याद ध्यान रखिए, साइंसेज आ रहा है यानी कि अर्थशास्त्र, भौतिकी और रसायन, इन चार तीनों विज्ञान के पुरस्कार दिए जाते हैं रॉयल स्वीडिश एकेडमी के द्वारा। ये इनका नाम अनाउंस करती है और फिर उसके बाद उनको पुरस्कार दिए जाते हैं। तो royal Swedish academy of sciences, तो अर्थशास्त्र क्या है, इकोनॉमिक साइंस है एक तरह का, भौतिकी या फिजिक्स और केमिस्ट्री, तो ये साइंस के सब्जेक्ट्स हैं, तो ये ध्यान रखना है, इनको देती है royal Swedish academy of sciences, ठीक है। फिर आता है अगला आपका कारोलिंस्का इंस्टीट्यूट, तो ये, ये भी स्वीडन में है, एक इंस्टीट्यूट है मेडिकल साइंस का। तो ये किसके लिए देता है, मेडिसिन के लिए यानी चिकित्सा के लिए जो अनुशंसाएं की जाती हैं वो कारोलिंस्का इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी के द्वारा की जाती हैं। नाम इसका कारोलिंस्का है, आप इसको इंस्टीट्यूट के नाम पे भी जान सकते हैं और यूनिवर्सिटी, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा कि यूनिवर्सिटी के अंदर इंस्टीट्यूट भी होते हैं, तो आप इसको कारोलिंस्का इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी पढ़ सकते हैं। तो ज़्यादा इसमें इतना डीप में जाने की कोई ज़रूरत है नहीं, लेकिन ये ध्यान रखना है कि कारोलिंस्का जो इंस्टीट्यूट है वो फिजियोलॉजी या मेडिसिन यानी चिकित्सा के क्षेत्र के लिए देता है ये प्राइस। ये मैं आपको एक्स्ट्रा नॉलेज बता दे रहा हूँ, आपको जानना चाहिए। मुझे ऐसा लगता है कि आपको थोड़ा चीज़ आप देखो ये नाम सीधा सीधा बता दो कोई फ़ायदा नहीं है, कम से कम आपको इतना तो पता हो कि होता क्या, देता कौन है। तो साहित्य के लिए यानी लिटरेचर के लिए देती है स्वीडिश अकेडमी, यानी ये ऑलमोस्ट जनवरी के आसपास ये कर दिए जाते हैं अनाउंस। इस बार तो लेट हुए हैं ड्यू टू कोविड, और ये जनवरी के पास आसपास अनाउंस कर दिए जाते हैं नाम, उसके बाद फिर इनको दिया जाता है प्राइज़। तो ये स्वीडिश अकेडमी देती है लिटरेचर के लिए, आपको ध्यान रखना है। काफ़ी पहले ये कभी-कभी जून में, इस बार जून के आसपास ये अनाउंस हुए थे, और बाद में थोड़ा क्योंकि हर इस बार कोविड की वजह से सारी चीज़ें चेंज हुई हैं, तो आप कब किए ये आप ध्यान मत दीजिए। साहित्य के लिए स्वीडिश अकेडमी देती है, ये आपको याद रखना है। नॉर्वे की संसद जो है स्टार्ट, ये स्टार्टिंग उसका नाम है, ये याद रखिएगा। तो ये संसद जो है ये शांति पुरस्कार के लिए चुने गए पांच व्यक्तियों की एक समिति बनाती है, पांच लोगों की एक कमेटी बनती है, मेंबर बन ये होते हैं पांच इसमें, और ये अनाउंस करते हैं एक नाम किसके लिए, पीस अवार्ड के लिए, नोबेल पीस के लिए प्राइज जो जिसके लिए जाएगा। तो इस तरह आपने ये चार देखे, तीन के लिए ये करता है एक के लिए ये करता है, एक के लिए ये करता है और एक के लिए ये करता है। तो इस तरह आपके कितने हो गए, छः हो गए, ठीक है। तो ये आपको मोटा मोटा हो गई जानकारी। अब देख लेते हैं हम लोग प्राइज। सबसे पहला प्राइज आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट, लिटरेचर के लिए अमेरिकी कवयित्री लुइस ग्लूक को मिला है। किसको मिला है? लुइस ग्लूक को। इंग्लिश वाले आप लोग देख लीजिए, लुइस ग्लूक ऐसे लिखा जाता है, L O U I S E Gluck, G L U C K. ये आप इनकी इमेज यहाँ पे देख सकते हैं, पहले आप याद कर लीजिए। अब देखिए लिटरेचर तो एल से शुरू होता है, ठीक है, एल से ग्लूक। अब यहाँ पे आप एल से लुइस, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। लिटरेचर लुइस, भूलेंगे तो नहीं, कहीं भी आपको मिल जाए खट से लगा दी गया लिटरेचर लुइस, एल से लुइस, एल से लिटरेचर, ठीक है। हिंदी मीडियम वालों आप भी ऐसे ही ध्यान रखना इसको कि लिटरेचर साहित्य और लुइस को मिला है, लुइस ग्लूक को मिला है, तो आप इसको आसाम से छांट के फिर देख पाएंगे। कई बार क्या होता है, क्वेश्चन आएगा आपको लिटरेचर का किसका मिला है, तो हो सकता है पिछले ईयर का नाम दे दे आपको, तो आपको इस ईयर का नाम रखना है लुइस, ठीक है। एटनबर्ग वगैरह दे देगा, कंफ्यूज हो जाओगे, ऐसे ही नाम देते हैं उसमें कई बार, तो ये ध्यान रखना है लुइस ग्लूक को मिला है। सारे नाम आपको लगेंगे कि हाँ इसी को मिला है, तो आपको ये ध्यान रखना है। लिटरेचर लुइस अमेरिकी कवित्री हैं, अब इसके बारे में आप जान लीजिए, कवित्री हैं ये अमेरिकी, और ये अभी पढ़ाती हैं येल यूनिवर्सिटी में, अंग्रेजी की प्रोफेसर हैं ये, और बहुत महान कवित्री हैं ये। इनको पहले कई सारे अवार्ड मिल चुके हैं। एक अवार्ड जो आपको जानना चाहिए वो है पुलित्जर पुरस्कार, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट रहता है, और इनको उन्नीस सौ तिरानवे में मिल चुका है पुलित्जर पुरस्कार भी, ठीक है। किसके लिए मिला था? The wild iris नाम की इन्होंने एक बुक लिखी थी, एक रचना करी थी the wild iris, उसके लिए इनको मिला है पुलित्जर पुरस्कार उन्नीस सौ तिरानवे में। तो ये आपको याद रखना, बहुत सारे अवार्ड ये ले चुकी हैं अब तक, बहुत सारे सम्मान। तो अब सबसे बड़ा सम्मान जो माना जाता है नोबेल पुरस्कार इनको मिल चुका है साहित्य यानी लिटरेचर के लिए लुइस ग्लूक को, ठीक है, याद रहेगा आप दोस्तों। तो एल फॉर लिटरेचर और एल फॉर लुइस ग्लूक, तो लिटरेचर आपको याद हो गया। आगे बढ़े, चलिए अगला है शांति का नोबेल पुरस्कार। तो आप जानते हैं इस बार शांति का नोबेल पुरस्कार मिला है आपका वर्ल्ड फूड प्रोग्राम यानी डब्ल्यू ई एफ को, पी को, यानी विश्व खाद्य कार्यक्रम, world food programme W F P, ये ध्यान रखना है आपको, डब्ल्यू एफ पी विश्व खाद्य कार्यक्रम या वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला है शांति का नोबेल पुरस्कार। क्यों मिला है देख लीजिए, दुनिया भर में भूखे लोगों की मदद करने वाले विश्व खाद्य कार्यक्रम या वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को देने की घोषणा की है शांति का नोबेल पुरस्कार इस बार। और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम दुनिया का सबसे बड़ा मानवीय संगठन है जो भूख भूखे लोगों को भोजन उपलब्ध कराता है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है कि आप भूखे लोगों को खाना दे रहे हैं, और इसीलिए इनको दिया गया है शांति का नोबेल पुरस्कार। ये खाद्य सुरक्षा को बढ़ाते हैं, लोगों की मदद करते हैं, 2019 का ही अगर इनका डाटा देखें तो 88 देशों में करीब 100 मिलियन लोगों को इन्होंने सहायता मुहैया कराई है। जहाँ भी बाढ़ आती है, आपदा आती है या फिर कोई भी किसी किस्म का संकट हो जिससे भुखमरी या खाने की दिक्कतें हों, तो ये उस तीव्र खाद्य असुरक्षा को, भूख के शिकार जो भी लोग होते हैं उनको सहायता मुहैया कराता है। 2019 का सिर्फ आप डेटा देख लीजिए, 88 देशों में कार्यरत 100 मिलियन लोगों को खाना इन्होंने दिया है। तो इनके लिए शांति का नोबेल पुरस्कार इनको दिया गया, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। तो ये आपको याद रखना है, शांति का नोबेल पुरस्कार इस बार किसको मिला है दोस्तों? डब्ल्यू एफ पी यानी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम यानी विश्व खाद्य कार्यक्रम। भूलेंगे तो नहीं, किस लिए मिला है? दुनिया भर में भूखे लोगों की मदद करने के लिए इनको दिया गया है, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन जो आएगा ऐसे ही पूछेगा कि शांति का नोबेल पुरस्कार किसके लिए दिया गया है, तो विश्व खाद्य कार्यक्रम पूछ लेगा किस लिए दिया गया है, तो दुनिया भर में भूखे लोगों की मदद करने के लिए। इस तरह आपको चीज़ें याद रहनी चाहिए, इससे ज़्यादा कुछ पूछने की आशंका नहीं है। हाँ, रसायन विज्ञान के क्षेत्र में यानी केमिस्ट्री के क्षेत्र में अगर आप देखना चाहें तो वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार दो लोगों को मिला है संयुक्त रूप से। ये ध्यान रखिएगा, जब दो लोगों को मिलता है तो 50-50% राशि बांट दी जाती है दोनों लोगों में, ऐसा नहीं है कि दोनों के लिए बराबर बराबर दिया जाएगा। तो 50-50% राशि बांट दी जाएगी इन दोनों महिलाओं में। रसायन विज्ञान के क्षेत्र में दोनों ही महिलाएं हैं, इन्होंने अभूतपूर्व कार्य किया है। किसके लिए? क्रिस्पर कैस नाइन डीएनए कैंची, आपने क्रिस्पर कैस नाइन का नाम बहुत सुना होगा। डीएनए कैंची और जीनोम एडिटिंग के लिए उपयोग की जाती है, तो इसके लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है। किस किस को? इमैनुअल चारपेंटियर और जेनिफर डादना। तो इसको आप डादना भी पढ़ सकते हैं, कहीं पे दे देना भी पढ़ लिखा हुआ मिल जाएगा आपको, तो कंफ्यूज मत होइएगा, इसीलिए इंग्लिश नाम मैंने लिखा हुआ है जो कि होता है एकदम सही। हिंदी में इनके प्रोनाउंसिएशन कई बार गड़बड़ हो जाते हैं। जेनिफर दादना, आपको इसके हिंदी में दे देना भी पढ़ेंगे, दादना भी पढ़ेंगे, आप यहाँ देख लीजिए जेनिफर ए दादना, ठीक है। और इमैनुअल चारपेंटियर, तो इन दोनों को मिला है ये नोबेल प्राइज़। तो ये आपके यहाँ पे हैं इमैनुअल चारपेंटियर और ये हैं आपकी जेनिफर डादना। इन दोनों को मिला है किस लिए? क्रिस्पर कैस नाइन जो है, क्रिस्पर कैस कैस नाइन जो है वो डीएनए कैंची के रूप में पहचाने जान पहचाना जाता है और जीनोम एडिटिंग के लिए इनको ये मिला है। तक, इस तकनीक को इन्होंने विकसित किया है और इनके प्रयोग से शोधकर्ता जानवरों, पौधों और सूक्ष्म जीवों के डीएनए को अत्यधिक उच्च परिशुद्धता के साथ बदल सकते हैं। ये आपको पता है, ये आप जानते हैं, अगर आपने पढ़ा होगा तो डीएनए एडिटिंग क्यों की जाती है, प्लांट्स में भी की जाती है, आपको पता होगा। और आजकल काम हो रहा है कि मनुष्यों में भी की जाए ताकि उनके जो आनुवंशिक रोग हैं या दूसरी समस्याएं हैं उनको उनसे निजात दी जा सके। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा इस क्षेत्र में इनका ये योगदान, जीनोम एडिटिंग, ठीक है।
इमैनुअल चारपेंटियर और जेनिफर दादना। इसको आपको कैसे याद रखना है? सी फोर चारपेंटियर। तो आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं, चार दे देना, चार दे देना, ठीक है। तो केमिस्ट्री सी फोर चारपेंटियर और दे देना, तो ये आपको याद रखना, जेनिफर दादना और चारपेंटियर, इमैनुअल चारपेंटियर। इनकी फोटो देख लो, कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। चलें आगे बढ़ें, चलिए आगे देखते हैं चिकित्सा के क्षेत्र में। ये किसके क्षेत्र में हमने देखा? रसायन विज्ञान के क्षेत्र में, ठीक है, ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। चिकित्सा के क्षेत्र में हम देखें तो ये मिला है दो अमेरिकी और एक ब्रिटिश वैज्ञानिक को, इनको भी संयुक्त रूप से मिला है, ठीक है। और इसमें जो कौन कौन है? Harvey J Alter, Michael Houghton, Charles M Rice. इसको आप कैसे याद रखेंगे? आटा, राइस और टन, ठीक है, आटा राइस एक टन, ऐसे याद कर लो। आपको चिकित्सा क्षेत्र में आटा राइस एक टन, आटा से आप ऑल्टर पकड़ पाएंगे, रा, राइस से आप चार्ल्स एम राइस पकड़ पाएंगे, टन से आप ह्यूटन पकड़ पाएंगे, ठीक है। तो चिकित्सा के क्षेत्र में मन में रिवाइज करिए, मेरे साथ मेमोराइज करिए, आटा राइस एक टन, क्या बोलेंगे? आटा राइस एक टन। शर्माइए मत, ये मत कहिए कि क्या करवा रहे हैं। देखिए कई बार एग्जाम में आपको सिर्फ ये याद आएगा कि चिकित्सा क्षेत्र में आटा राइस एक टन, और फिर आप कर पाएंगे। ये चीज़ें इसलिए होती हैं कि ये आपके दिमाग में बैठ जाए, ठीक है। और ऐसा नहीं है, आप करके देखिए, मैं गारंटी देता हूँ, आप जब क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे, मॉक भी लगाएंगे ना, तो वहाँ आपको आटा राइस एक टन अगर याद ना आए तो नाम बदल दीजिएगा कुमार पंकज का, ठीक है। तो ये कई बार छोटी छोटी चीज़ें बहुत हेल्प करती हैं, आपको वहाँ कंफ्यूज हो सकता है क्योंकि हर सेक्टर में जॉइंट दिए गए हैं इस बार प्राइजेज, एक एक नाम नहीं है, सब में दो दो तीन तीन है, तो आपको कंफ्यूजन होने की संभावना बहुत ज़्यादा है। इसलिए आटा राइस एक टन याद रखिए, ठीक है। और वहाँ चार दे देना, किस में चार दे देना? केमिस्ट्री में। और यहाँ में चिकित्सा यानी फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन में क्या है? आटा राइस एक टन, ठीक है। तो कि अब आटा से Harvey J Alter, Michael Houghton, Charles M Rice, English में भी उनको यही पढ़ेंगे, हार्वे अल्टर, जे आप बीच में देख लीजिए, माइकल ह्यूटन और चार्ल्स एम राइस। अब इसमें ये कौन कौन से हैं? जो हार्वे जे अल्टर हैं अमेरिका के हैं, माइकल ह्यूटन किंगडम के हैं यानी यूनाइटेड किंगडम यूके यानी ब्रिटिश हैं ये, और चार्ल्स एम राइस आपके अमेरिका के हैं। ये तो अब नहीं पूछेगा कौन कहाँ का है, मैंने सिर्फ आपको एडिशन दे दिया है, आपको आटा राइस एक टन याद रखना है सब, ठीक है। और उन्हें ये पुरस्कार किस लिए मिला? ये सबसे इंपॉर्टेंट है, हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए दिया गया है। अभी तक हेपेटाइटिस ए और बी को जानते थे, अब इन्होंने हेपेटाइटिस सी भी बताया है, ठीक है। अभी तक ए बी को जानते थे, ये खतरनाक होती है बहुत बीमारी और इसका रक्त से भी संचार होता है एक दूसरे में, बहुत ज़्यादा खतरनाक बीमारी। तो हेपेटाइटिस सी की वायरस की खोज की है। अब क्या होगा कि इन्होंने हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज कर दी तो पहले से ही उसके लिए वैक्सीन्स बनाने का काम तेज़ी से करने लगेंगी सरकारें, जिससे क्या होगा कि आने वाले समय में जो आपदा आ सकती थी उसको रोका जाएगा किसी हद तक। तो इसलिए इनको मिला है ये Nobel Prize. बहुत अच्छी उपलब्धि, बहुत अच्छी खोज इन्होंने की है। याद रहेगा आपको, आटा चावल एक टन ने क्या किया है, हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए इनको प्रदान किया गया है Nobel Prize चिकित्सा के क्षेत्र में। ठीक है दोस्तों, याद रहेगी ये बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला है आपका भौतिकी यानी फिजिक्स में Nobel Prize. तो Andrea M Ghez, Roger Penrose, Reinhard Genzel. इसको आप याद कैसे करेंगे? पेन गेज, ठीक है, पेन गेज घेज, पेन गेन घेज, इसको आप याद कर लीजिए। किसमें है ये पेन गेन घेज? भौतिकी में, फिजिक्स में। पेन गेन घेज, पेन गेन घेज, पेन गेन घेज, हो गया याद। Pen gain Ghez, Andrea M Ghez, Roger Penrose, Reinhard Genzel. तो ये गेन आएगा यहाँ पे, ठीक है, ये जी ई एन अगर यहाँ पढ़ेंगे तो गेन जेल है, यहाँ अंकी बिंदी दिख रही है ना आपको, तो ये आधा गेन है इसमें, तो पेन गेन घेज, आप इसको Roger Pen, Reinhard Genzel, Andrea M Ghez, pen gain Ghez, इसको याद करिए। मैं आपको बता रहा हूँ, आप इसको मजाक में लेंगे आपको दिक्कत हो सकती है। पेन गेन घेज को याद करिए, ठीक है। चार दे देना को याद करिए, आटा चावल एक टन को याद करिए। देखिए मुझे आपको पढ़ाते पढ़ाते याद हो गया, आपको कैसे नहीं होगा। अच्छा सॉरी, यहाँ पे मैं इंग्लिश नाम लिखने भूल गया हूँ, लेकिन नाम एक ही है, Andrea M Ghez, Roger Penrose, Reinhard Genzel. इनको किस में मिला है? फिजिक्स में, भौतिकी में। क्यों मिला है? ब्लैक होल के बारे में अपनी खोज के लिए इन्होंने भौतिकी में Nobel Prize लिया है। इन्होंने जो पहले से ब्लैक होल के बारे में जो थ्योरी थी उसको इन्होंने और आगे बढ़ाया है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ब्लैक होल के बारे में अपनी खोज के लिए इन्होंने भौतिकी का Nobel Prize मिला है। अब इसमें एक चीज़ जो आपको जानने वाली है वो ये है कि इस भौतिकी के Nobel Prize में आधा हिस्सा मिलेगा रोजर, रोजर पेनरोज को, और दूसरा भाग, भाग मिलेगा संयुक्त रूप से रेनहार्ड गेंजेल और एंड्रिया घेज। अब जो इसमें एंड्रिया घेज हैं, ये तो आपकी एंड्रिया घेज हैं, ये विमेन है, रोजर पेनरोज ये हैं और रीनहार्ड गेंजेल ये हैं, ठीक है। ये आपको याद रहेगा नाम से, वह चेहरे देखने से Andrea M Ghez, Roger Penrose, Penrose और रीनहार्ड गेंजेल, तो इन तीनों को मिला है ये भौतिकी में ब्लैक होल के बारे में अपनी खोज के लिए। और इसमें जो आधा हिस्सा है वो जाएगा रोजर पेनरोज को, इनको मिलेगा आधा, बीच में इसीलिए लिखा है आधा फिफ्टी परसेंट, और बाकी जो फिफ्टी परसेंट होगा ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव इनका आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव इनका, ट्वेंटी फाइव इनका, ठीक है। तो इस तरह पूछ सकता है, ये नहीं पूछेगा, बस आपको नाम पूछेगा जहां तक है। भौतिकी में Nobel Prize मिला है इनको, ये आपको याद रखना है। और इसकी ट्रिक क्या है, पेन गेन घेज, ठीक है। चले आगे देखें। चलिए अगला है अर्थशास्त्र यानी इकोनॉमिक्स में। तो इस वर्ष यह पुरस्कार संयुक्त रूप से दो अमेरिकी अर्थशास्त्रियों को प्रदान किया जाएगा। वे हैं पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट वी विल्सन, ठीक है। मिल विल, इनको कैसे याद रखेंगे? मिल विल, मिल विल, ठीक है। तो मिल विल, कभी मिल विल अर्थशास्त्रों में, तो ये है अर्थशास्त्र को मिला है मिल विल को। ये दो अमेरिकी अर्थशास्त्रियों को इसमें भी दिया गया है मिल विल यानी Paul R Milgrom, Robert B Wilson. और उन्हें ये पुरस्कार किस लिए दिया है? नीलामी सिद्धांत में सुधार और नए नीलामी स्वरूप के आविष्कार के लिए। इन्होंने ऐसा आविष्कार किया है कि नीलामी करने वाला और नीलामी खरीदने वाला, बोली लगाने वाला, दोनों को लाभ होगा। इन्होंने ऐसा खो, खोज करी है, इन्होंने ऐसा सुधार किया है, ऐसा आविष्कार किया है कि जो नीलामी करेगा अपनी चीज़ों की, संपत्ति की, उसको भी लाभ होगा और जो उस बोली लगा रहा है उसको भी लाभ होगा। तो उन्हें ये पुरस्कार मिला नीलामी सिद्धांत में सुधार और नए नीलामी स्वरूप में आविष्कार के लिए दिया जाएगा, ठीक है, याद रहेगा आपको। इकोनॉमिक्स में पिछली बार किसको मिला था? अभिजीत बनर्जी, एस्थर डफलो, याद है ना आपको? भारतीय थे अभिजीत बनर्जी और एस्थर डफलो उनकी वाइफ थी। और एक और थे तीसरे, कौन थे बताओ कमेंट करके। आपको दो क्वेश्चन है कि पिछली बार जो अर्थशास्त्र में मिला था, दो मैंने बता दिए, अभिजीत बनर्जी, एस्थर डफलो, एक तीसरे कौन थे, और दूसरा कि कितने भारतीयों को अब तक नोबेल प्राइज मिला है, ये आपको बताना है कमेंट करके। एक को मिला है, आठ को मिला है, नौ को मिला है, सात को मिला है, कितनों को मिला अब तक भारतीयों को नोबेल प्राइज, और सबसे पहला किसको मिला बताइए आप। जितना भारतीयों कितनों को मिला है उसके बारे में कितनी डिटेल जानते हैं मुझे कमेंट करके बताइएगा। और कमेंट करना मत भूला करिए, कमेंट करने से क्या होता है आपके वो क्वेश्चन रिवाइज हो जाते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोग करते भी हैं कमेंट्स, ज़्यादा से ज़्यादा करा करो कमेंट, उससे क्या होता है आप उसको क्वेश्चन को याद कर लेते हैं। जिन्होंने भी आर्द्र भूमि वाला क्वेश्चन बताया वो तो अब कभी भूलेंगे नहीं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देर नहीं करते, किसी और टॉपिक से कहीं और नहीं जाना। अर्थशास्त्र के लिए मिला है मिल और विल को, यानी पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन, और ये नीलामी सिद्धांत में सुधार के लिए, नीलामी स्वरूप में आविष्कार के लिए इनको दिया गया है, ठीक है, याद रहेगा आपको। चलिए आज के लिए इतना ही था। वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, कैसा लगा वीडियो बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, बाबा टाटा दोस्तों।